हाय फ्रेंड्स, मैं ARTI online preparation with ARTI में आपका बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, आज का जो वीडियो है ये आपका हिंदी का है। आप कोई भी टेट का एग्ज़ाम दे लीजिए, CTET, UP TET, MP TET, RTET, S TET, UP TET, कोई भी टेट का आप एग्ज़ाम दीजिए, उसमें हिंदी के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, हिंदी का पेपर ही होता है। साथ ही साथ में आप अदर कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो उसमें भी हिंदी का पेपर आता है और हिंदी के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो चलिए आइए इस वीडियो में हम देखते हैं हिंदी के महत्वपूर्ण प्रश्न। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करिए, शेयर करिए और कमेंट्स करके जरूर बताइएगा कि वीडियो कैसा लगा। तो चलिए फिर देख लेते हैं, ले लेते हैं हिंदी के कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न।
तो फ्रेंड्स चलिए पहला क्वेश्चन ले लेते हैं। इसमें जो पहला हमारा क्वेश्चन है वो हमसे ये पूछ रहा है कि कम उपसर्ग से बना शब्द है। यहाँ पे उपसर्ग की बात चल रही है और चल रही है कम, ठीक है। तो हमें पता है कि उपसर्ग वो होते हैं जो किसी शब्द के पहले लगकर उसके अर्थ को बदल देते हैं, ठीक है ना, उसके अर्थ रूप को बदलते हैं। तो यहाँ पे पहला हम देखते हैं तो सीधी सी बात है, इसमें चार ऑप्शन दिए हैं तो इसमें समझ गए होंगे आप इसका राइट आंसर क्या होगा। तो कम उपसर्ग से बना शब्द जो है वो क्या हो जाएगा, कमजोर हो जाएगा, ठीक है ना। कम है, सभी में काम काम यानी बड़ा का है, इसमें छोटा का है, तो वो आपको देखना है, तो कमजोर हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन हम देख लेते हैं। हमारा दूसरा जो क्वेश्चन है वो है कि क्या हुई बाबली, ठीक है, अर्धरात्रि को चीखी कोकिल बोलो तो, जो उपयुक्त उदाहरण है किस अलंकार को दर्शाता है। यहाँ पे अलंकार आपको बताना है। क्या हुई बाबली अर्धरात्रि को चीखी कोकिल बोलो तो, ठीक है, यानी कि क्या हो गया पगली जो तुमने आधी रात को चीखा। कोकिल यानी कोयल को, मीठी स्वर वाली को बोलते हैं। तो बीभत्स, उपमा, मानवीकरण या कोई नहीं। तो देखिए यहाँ पे जो अलंकार होगा वो आपका हो जाएगा, आपने गेस कर लिया होगा, वो हो जाएगा यहाँ पे मानवीकरण, ठीक है ना। क्योंकि सिंपल है कि क्या हुई बावली जो तुम आधी रात को चीखी, तो ये मानवीकरण का उदाहरण है कि कोई आधी रात में बोल रहा है, चिल्ला रहा है और हमें पता चला तो हम उससे पूछ रहे हैं, तो ये मानवीकरण यहाँ पे अलंकार हो जाएगा, ठीक है ना। चलिए आइए अगला क्वेश्चन हम देख लेते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है, जितने भी क्वेश्चन है वेरी इंपॉर्टेंट है। ये जो एमपी टेट का एग्जाम हुआ 2018 में, उसमें ये क्वेश्चन पूरे आपके पूछे गए हैं। आंखों में चुभना मुहावरे का अर्थ निम्न विकल्पों में से कौन सा है? आंखों में चुभना मुहावरे का अर्थ निम्न विकल्पों में से कौन सा है? अप्रिय ना लगना, निष्प्रिय लगना, अप्रिय लगना या प्रिय लगना। तो इसका जो राइट आंसर है वो हो जाएगा अप्रिय लगना, ठीक है, यानी कि आंखों में चुभना जो अच्छा ना लगे आंखों को, तो क्या हो जाएगा, अप्रिय लगना। राइट आंसर थ्री हो जाएगा चार ऑप्शन में से। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं।
हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किनारा के लिए सही पर्यायवाची वाले शब्दों की पंक्ति को चुनिए। किनारा के लिए सही पर्यायवाची शब्द क्या होगा? किनारा के कौन कौन से सही पर्यायवाची शब्द होते हैं? फोर ऑप्शन है तट तीर कगार, तट तर कगार, तट तीर कगर और तट तीर कगार। देखिए थोड़ा सा यहाँ पे अगर आप इस चीज को देख लेंगे, किनारा को हम क्या बोलते हैं? तट भी बोलते हैं और किनारा को हम क्या बोलते हैं? कगार भी बोलते हैं। किनारे को कगार भी बोलते हैं ना, आखिरी छोर। तो सिर्फ एक ही चीज रह जा रहा है तो क्या रह जा रहा है? तीर रह जा रहा है। तो राइट आंसर हो जाएगा तट तीर कगार। ठीक है, किनारे के पर्यायवाची शब्द हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला हमारा क्वेश्चन है कि निम्नलिखित वाक्य का शुद्ध रूप नीचे दिए गए विकल्पों में से बताना है। शुद्ध रूप आपको बताना है। अब आप जा सकता है, तो सीधी सी बात है, पढ़ने में ही बड़ा अटपटा सा लग रहा है कि अब आप जा सकता है, सकता है क्या है, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा? अब आप जा सकते हैं। तो इसका जो राइट आंसर है वो हो जाएगा अब आप जा सकते हैं, अब आप जा सकते हैं। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन ले लेते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्रत्यक्ष का निम्न में से कौन सा सही विलोम शब्द होगा, यानी प्रत्यक्ष का आपको विलोम शब्द बताना है। तो प्रत्यक्ष का मतलब क्या होता है? सामने होता है। तो प्रत्यक्ष का सामने जब मतलब हो गया तो प्रत्यक्ष और परोक्ष क्या हो जाएगा? प्रत्यक्ष परोक्ष। देखिए यहाँ पे दो चीजें हैं, थोड़ा सा केयरफुली, परोक्ष, परोक्ष, परोचा, परोक्ष। तो प्रत्यक्ष का सीधे हो जाएगा परोक्ष। क्या हो जाएगा? परोक्ष। प्रत्यक्ष, प्रत्यक्ष का जो राइट आंसर है वो हो जाएगा परोक्ष। तो राइट आंसर इसका जो है प्रत्यक्ष का वो हो जाएगा आपका परोक्ष। ठीक है, जिसको हम परोक्ष बोलते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन ले लेते हैं। अब यहाँ पे अगला क्वेश्चन है कि अनुमोदन इस शब्द का सही पारिभाषिक रूप चुनना है, यानी अनुमोदन का सही अर्थ आपको बताना है क्या होता है। अपनी खुशी जाहिर करना, आज्ञा देना, अपना समर्थन देना या मन ही मन प्रसन्न होना। थोड़ा इसको अगर आप अदर उसमें लेके जाएं तो बहुत आसानी से आप आंसर इसका निकाल सकते हैं। अनुमोदन करना जनरली ये जो वर्ड होता है संसद में यूज किया जाता है, नेता लोग करते हैं कि हमारा उनको अनुमोदन है। तो इसका मतलब क्या हुआ, संसद में एक पार्टी ने दूसरी पार्टी को अनुमोदन दिया, यानी अपना समर्थन देना। ठीक है, ऐसे भी याद कर सकते हैं। तो अनुमोदन का मतलब क्या होता है, अपना समर्थन देना। ओके, चलिए अगला क्वेश्चन ले लेते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है कि अकाल पीड़ित का सही समाज सामासिक विग्रह क्या है। यहाँ पे आपको सामासिक विग्रह बताना है अकाल पीड़ित का, ठीक है ना, अकाल से पीड़ित, अकाल के लिए पीड़ित, अकाल का पीड़ित या अकाल पर पीड़ित। देखिए सीधी सी बात है, जब किसी चीज का हम सामासिक विग्रह करते हैं तो उसमें पर से इस तरह के वर्ड लगते हैं, ठीक है ना। लेकिन यहाँ पे अकाल पीड़ित का जो मतलब होगा वो हो जाएगा अकाल से पीड़ित, ठीक है।
वर्ड के अकॉर्डिंग अकाल पर पीड़ित तो नहीं होगा ना, अकाल पर क्या, क्योंकि पर से का लगता है, लेकिन ये सभी चीजें वर्ड के अकॉर्डिंग लगती हैं कि उनका अर्थ क्या निकलता है। तो अकाल पर पीड़ित ये हो ही नहीं सकता है, क्योंकि कोई अकाल पर पीड़ित नहीं हो सकता है, है ना, लेकिन अकाल से वो ग्रसित हो सकता है, अकाल से वो पीड़ित हो सकता है, ठीक है। यहाँ पे तो राइट आंसर अकाल से पीड़ित हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि वो पीड़ित है तो यहाँ पे का भी नहीं आएगा, अकाल का पीड़ित नहीं होता है, ठीक है। प्रताड़ित किसी का हो सकता है, अगर पीड़ित की जगह प्रताड़ित हो जाता व्यक्ति के द्वारा या व्यक्ति का प्रताड़ित, तो वो यहाँ पे का हो जाता है। इसीलिए जनरली ये जो संबोधन वाले शब्द लगते हैं वो शब्द को उनके अर्थ क्या निकलते हैं उनको देख के लगते हैं, तो इस चीज़ को आप थोड़ा सा माइंड में रखिएगा। अगला क्वेश्चन ले लेते हैं। जिस स्त्री का पति बाहर हो उसके लिए उपयुक्त शब्द, जिसका पति बाहर हो, बाहर रहते हो जिनके पति, तो उनके लिए उपयुक्त शब्द क्या होगा? अप्रत्याशित, अप्राकृत, पोषित पतिका या आश्वस्त। क्या होगा जिस स्त्री का पति बाहर हो? तो इसका देखिए जो राइट आंसर है वो हो जाएगा पोषित पतिका, ठीक है। इसका पति बाहर रहता है उसको पोषित पतिका बोला जाता है, ठीक है। चलिए, क्योंकि उसको पोषित करने के लिए उसको यहाँ पे थोड़ा इसको भी समझ लीजिए, पोषित का मतलब क्या होता है, जो व्यक्ति खा पी रहा हो, अच्छा बढ़िया हो, तो उसका पति बाहर इसीलिए तो होगा ना कि वो कमाने गया है वहां पे, तो यहाँ पे पोषित पतिका हो जाएगा। ओके, चलिए अगला वर्ड ले लेते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा क्या है? हमारा अगला क्वेश्चन है कि मैं अपने गुरु डैश रखता हूँ, इस वाक्य के रिक्त स्थान में उपयुक्त शब्द भरना है आपको, ठीक है। मैं अपने गुरु का क्या रखता हूँ, के ऊपर श्रद्धा, को श्रद्धा, पर श्रद्धा या के आगे श्रद्धा। देखिए इसका जो राइट आंसर है वो हो जाएगा कि मैं अपने गुरु पर श्रद्धा रखता हूँ। श्रद्धा जो होता है वो किसी पर रखा जाता है, मुझे भगवान पर श्रद्धा है, है ना, ऐसे हम बोलते हैं ना, यही वर्ड होता है कि मुझे भगवान पर श्रद्धा है, मुझे आप पर यकीन है, ट्रस्ट है, तो अब मैं अपने गुरु पर श्रद्धा रखता हूँ, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। चलिए हमारा आप क्वेश्चन ले लेते हैं, और भी क्वेश्चन हम देख लेते हैं कि निम्नलिखित में से कौन सा विश्व विस्मयादिबोधक चिन्ह है। तो देखिए ये बने हुए, इसमें हमें पता है कि ये जो होता है वो विस्मयादिबोधक चिन्ह कहलाता है, यानी आश्चर्य वाला जो चिन्ह होता है वो ये कहलाता है। ओके, चलिए हम अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है कि वाला प्रत्यय से बना शब्द में निम्न में से कौन सा है। देखिए ये वाला जो है वो क्या है, प्रत्यय है, तो इससे बना शब्द कौन सा है। तो सीधी सी बात है, प्रत्यय कहाँ पे लगता है, प्रत्यय जो होता है वो शब्द के बाद में लगता है और उसके अर्थ को बदल देता है, ठीक है ना। तो यहाँ पे बाला जो है क्या हो गया, जो शब्द के बाद में लगता है, तो बाला यहाँ पे सिर्फ एक ही चीज में लगा है, वो है गाने वाले में, ठीक है ना।
तो प्रत्यय जो होते हैं वो शब्द के बाद में लगते हैं। तो गाना जो है, गाने के पीछे शब्द जो गाने हैं ये शब्द हो गया और उसी पीछे बाला लगा दिया तो प्रत्यय हो जाता है, तो गाने वाला। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। हमारा जो अगला क्वेश्चन है वो है कि चिंत का विलोम है। अब यहाँ पे चिंत का विलोम बताना है, तो सीधी सी बात है, बहुत आसान है, चिंत का विलोम अचिंत हो जाएगा, ठीक है। कुछ ऐसे होते हैं जो बहुत ईजी होते हैं, तो चिंत का विलोम जो है वो अचिंत हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है कि बार बार कही गई उक्ति कहलाती है। किसी चीज को जब हम बार बार कहते हैं तो वो क्या कहलाती है? पुनोक्ति, पुनरुक्ति, पुनरुक्ति या पुनरोक्ति। देखिए सीधी सी बात है, जो हम चीज बार बार चीजें कही जाती है उनको हम क्या कहते हैं? पुनरुक्ति कहते हैं। क्या कहते हैं? पुनरुक्ति, यानी बार बार रिपीट की गई चीज पुनरुक्ति कहलाती है। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। हमारा जो अगला क्वेश्चन है वो है कि पानी परात को हाथ छुओ नहीं नैनन के जल सो पग धो में कौन सा अलंकार है? आपको अलंकार बताना है। पानी परात को हाथ छुओ नहीं नैनन के जल सो पग धो। देखिए उपमा अलंकार, रूपक अलंकार, अतिशयोक्ति अलंकार, श्लेष अलंकार। यहाँ पे देखिए कह रहा है कि पानी जो है वो परात पे है लेकिन हाथ को छुओ नहीं, हाथ से पानी भरा परात को छुआ नहीं, और जो पग है वो किससे धो दिया? सॉरी नैनन से, यानी कि आंखों से, आंखों से आंसू बहा के ही उसने पैरों को धो दिया और पानी जो है वो परात पे बर्तन पे रखा कर रखा रह गया। तो सीधी सी बात है, यहाँ पे क्या हो रहा है, यहाँ पे कौन सा अलंकार होगा? यहाँ पे अतिशयोक्ति अलंकार होगा, क्योंकि यहाँ पे अतिशयोक्ति बताया जा रहा है कि पानी जो है परात पे रखा है लेकिन उसको छुआ नहीं गया और पैर धुल गए, किससे धुल गए? आंखों से, आंसू से धुल गए। तो यहाँ पे अतिशयोक्ति अलंकार होगा। ओके, चलिए आइए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। यानी कि यहाँ पे बढ़ा चढ़ा के जो है, जब किसी चीज़ की हद से ज़्यादा बिल्कुल बढ़ा चढ़ा के बात की जाए तो वो अतिशयोक्ति में आ जाती है, ठीक है ना। इतने आंसू तो नहीं गिर सकते कि पैर किसी के धुल जाए, तो वो अतिशयोक्ति अलंकार है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है कि शीश का शुद्ध रूप क्या है। अब ये शीश जो है उसका शुद्ध रूप क्या है, तो बहुत ही आसान है। देखिए जब हम शीश लिखते हैं तो ये वाला हम शीश लिखते हैं, दोनों में शहद वाला या सीटी वाला सा होता है, तो ये शीश का शुद्ध रूप होता है। अभी ये शीश लिखा है लेकिन जब इसे हम पढ़ेंगे तो सही होगा शीश, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। आड़े हाथों लेने मुहावरे का क्या मतलब होता है? सीधी सी बात है, इसका मतलब हो जाता है खरी खोटी सुनाना। आड़े हाथ लेना, अरे यार मैंने तो उसको बहुत आड़ो हाथ लिया ना यार, मैंने उसको बहुत खरी खोटी सुनाई, जितना दिल में गुबार था वो भड़ास था वो सब मैंने निकाल दिया, तो खरी खोटी सुनाना, आड़े हाथों लेना। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है कि लर्निंग शब्द के लिए हिंदी भाषा में उचित पारिभाषिक शब्दावली का चयन करें। लर्निंग, देखिए लर्निंग जो शब्द है जनरली हम लोग कहते हैं कि लर्न कर रहे हैं, यानी सीख रहे हैं, है ना, जैसे रटना, अधिगम, प्रवीणता और सीखना। तो हम क्या करते हैं, लर्न करना यानी सीखना होता है, हम बोलते हैं हिंदी में। लेकिन जनरली ये शुद्ध है, जो इसका अर्थ होता है, भाषा होता है, वो ये नहीं होता है हिंदी में। लर्निंग का मतलब यहाँ पे हो जाता है अधिगम करना, और जब अधिगम का अर्थ पूछा जाए तो वो सीखना होता है। याद रखिएगा, लर्निंग का यदि हिंदी भाषा में उचित पारिभाषिक शब्दावली पूछी जाए, एक शब्द पूछा जाए कि लर्निंग का मतलब क्या होगा, तो अधिगम होगा। और लेकिन यदि लर्निंग की जगह में अधिगम आ जाता है, उसका उचित अर्थ पूछा जाए, शब्दावली पूछा जाए, तब फिर सीखना होगा, ठीक है ना। तो लर्निंग का अधिगम और अधिगम का सीखना होता है, इससे ये इसका कनेक्शन हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन ले लेते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है कि चांदी का पर्यायवाची है, चांदी का पर्यायवाची क्या है? तो देखिए बहुत ही आसान है, चांदी का जो पर्यायवाची है वो हो जाएगा चंद्रहास। चंद्रहास जो है किसका है? चांदी का पर्यायवाची है।